तो अगर आप भी परेशान हैं बढ़ती ग्राफिक कार्ड्स की प्राइजेस को लेकर, आप भी सोच रहे थे कि यार आखिर Graphic Card की प्राइजेस कब कम होंगी, आखिर कब मैं अपना पहला पीसी बनाऊंगा, यार फाइनली पेरेंट्स भी मान गए हैं एंड आप एकदम तैयार थे पीसी बनाने के लिए, बट ग्राफिक कार्ड्स की प्राइजेस को लेकर आपने अभी तक होल्ड पे रखा है अपना पहला पीसी। तो आपके लिए, हाँ आपके लिए ही एक बढ़िया सी गुड न्यूज लेके आया हूँ। आज की इस वाली वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि गाइज आने वाले कुछ महीनों में आप लोगों को ग्राफिक कार्ड्स की प्राइसेस कम होती नजर आएंगी। जानेंगे भाई एक्चुअल में क्या रीजन है, क्यों Graphic Card की प्राइसेस नॉर्मल हो सकती है। सो हे गाइस, मैं हूं आपका दोस्त एंड होस्ट विवेक एंड आप देख रहे हो हमारा टेक community यूट्यूब चैनल। अगर आप लोगों को भी ऐसे चमचमाते हुए पीसी पसंद आते हैं, आपका भी इंटरेस्ट है यार ऐसे पीसी वीसी में, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो जो कि बिल्कुल फ्री है। नीचे जो आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा उसको दबा देना, साथ ही साथ में जो बेल नोटिफिकेशन आइकन है उसको भी ऑल पे रख देना ताकि इस तरह की वीडियोस आपको मिलती रहे। सो गाइस, कार्ड्स की प्राइसेस कम होने का सबसे जो बड़ा और सबसे मेन रीजन है वो ये है कि भाई गैलेक्स ने एंड साथ ही साथ में कुछ और ब्रांड्स ने अपने एलएचआर वाले कार्ड्स को अनाउंस कर दिया है। तो सबसे पहले आपको एलएचआर का मतलब बता देता हूं। LHR stands for low hash rate. आसान भाषा में आप लोगों को समझाऊं तो एग्जाम्पल के तौर पे आप एक 3070 ले लो। अब कोई माइनर अभी पहले का जो 3070 परचेस करता था एंड माइनिंग के लिए जब उसको लगाता था तो वहां पे उसको इजीली यार 60 का हैश रेट देखने मिल जाता था। बट यहाँ पे जो गैलेक्स ने नए कार्ड्स अनाउंस किए हैं 3070, 3080 एंड 3060, इस वाले एल एच आर 3060 में सीधा सीधा जो हैश रेट है वो 50% कम हो जाएगा। That means कि यार माइनर्स को इस वाले कार्ड में खाली 30 का हैश रेट मिलेगा, तो इसकी वजह से जो प्रॉफिटेबिलिटी है ना वो 50% कम हो जाएगी। बट गेमर्स के लिए अच्छी बात यह है कि इससे भाई गेमिंग परफॉर्मेंस में कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, यानी कि आपको पूरी की पूरी गेमिंग परफॉर्मेंस मिलेगी। बट माइनर्स यहाँ पे इस वाले कार्ड्स को परचेस नहीं करेंगे बिकॉज उनको यार 50% कम परफॉर्मेंस मिलेगा एंड 50% कम प्रॉफिट मिलेगा, बट प्राइस तो उनको उतना ही पे करना है। इस वजह से ये जो नए एलएचआर वाले कार्ड्स है ना ये गेमर्स को यार मिल पाएंगे। एंड इसके साथ एक और पॉइंट ऐड करना चाहता हूँ, यहाँ पे ये सीन पहले भी एक बार हो चुका है आरटीएक्स 3060 के साथ। अब यहाँ पे 3060 में भी एनवीडिया ने कोई सॉफ्टवेयर बेस्ड लिमिटर लगा दिया था एंड उसके बाद गाइस माइनर्स को उस वाले कार्ड में 25 के आसपास का हैश रेट मिल रहा था, बट एनवीडिया से एक गलती हो गई, कुछ 470.5 करके ड्राइवर था वो लीक हो गया। उसके बाद ये वाला जो कार्ड है ना अपने फुल पोटेंशियल पे माइन करने लगा एंड उसके बाद इस वाले कार्ड के अंदर भी 49 का हैश रेट मिलने लगा। इसकी वजह से ये वाले कार्ड की प्राइसेस भी काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। बट यहाँ पे जो अभी नए एलएचआर वाले कार्ड्स आ रहे हैं ना एंड उसके अंदर गाइस हार्डवेयर लेवल पे चेंजेस होने वाले हैं, तो इस वजह से एलएचआर वाले कार्ड्स के साथ भाई 3060 जैसा सीन तो बिल्कुल भी नहीं होगा। और जो दूसरा रीजन है वो ये है कि गाइस एनवीडिया माइनिंग के लिए डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड्स लेके आने वाला है एंड यहाँ पे कुछ कार्ड्स अनाउंस भी हो चुके हैं जिनका नाम है C M P thirty H X, C M P forty H X and C M P fifty H X. And guys अगर माइनिंग के लिए डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड्स आ जाते हैं मार्केट में सही प्राइस पे तो यार माइनर्स ऑटोमेटिकली उन कार्ड्स को परचेस करेंगे एंड गेमर्स के लिए यार काफी सारे कार्ड्स ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल हैं। एंड गाइस जो तीसरा रीजन है वो ये है कि लोग कह रहे हैं कि जून में ई आई पी 1559 आने वाला है।
अब ये आने के बाद जो प्रॉफिटेबिलिटी हो जाएगी ना माइनर्स की, वो यार एकदम 50 परसेंट कम हो जाएगी। एग्जाम्पल के तौर पे जो लोग इथीरियम माइन कर रहे थे पहले, वो यार एक लाख रुपए कमा रहे थे। ई I P fifteen fifty nine आने के बाद उनका जो प्रॉफिट है वो 50 परसेंट कम हो जाएगा, यानी कि उसके बाद जो उनका प्रॉफिट होगा ना वो पचास से साठ हजार ही रह जाएगा। तो ये भी एक काफी बड़ा रीजन साबित हो सकता है, बिकॉज ज्यादातर लोग यार अभी इथेरियम ही माइन कर रहे हैं। बाकी सारे कॉइन्स के हिसाब से इथेरियम ही सबसे ज्यादा प्रॉफिटेबल कॉइन है माइन करने के लिए। एंड जहां यार एक बार इथेरियम का प्रॉफिट 50% घटाना, वहां यार इस वाले फील्ड से ऑटोमेटिकली काफी सारे जन दौड़ देंगे। एंड आप लोगों को तो पता चल ही गया होगा यार क्रिप्टो का मार्केट है ना 40% तक नीचे चला गया हुआ है, मतलब एक तरह से आप समझो क्रैश हो गया है। तो गाइस ये थे वो सारे रीजंस जिसकी वजह से Graphic Card की प्राइजेस में आप लोगों को कटौती देखने मिल सकती है आने वाले कुछ महीनों में। एंड गाइस वीडियो को एंड करने से पहले एक और फैक्टर ऐड करना चाहूंगा। यहाँ पे ह्यूमन मालवेयर के चलते आप लोगों को पता है यार ज़्यादातर जगह लॉकडाउन हो रहा है। एंड हमारे जो पीसी पार्ट्स होते हैं वो ज़्यादातर यार ताइवान से आते हैं। एंड सुनने में ऐसा आ रहा है कि यार ताइवान में भी लॉकडाउन हो सकता है। हालांकि जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो अभी तो यार ऐसा कोई न्यूज़ नहीं आया कि ताइवान में लॉकडाउन हो गया है, बट ऐसा लोग कह रहे हैं कि हो सकता है। एंड अगर एक बार ताइवान में लॉकडाउन हुआ ना तो भाई पीसी पार्ट्स की प्राइसेस, Graphic Card तो छोड़ दो, बाकी की पीसी पार्ट्स है ना उनकी प्राइसेस भी यार काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली है। बिकॉज अगर वहाँ से पीसी पार्ट यहाँ आएगा नहीं तो डेफिनेटली यार प्राइसेस बढ़ेंगी। एंड जो डिस्ट्रीब्यूटर्स के पास पार्ट्स रहेंगे ना उनको तो पता है भाई उसकी कीमत एकदम लोग दबा के देंगे, बिकॉज जिसको रिक्वायरमेंट है वो तो लेगा ही लेगा। तो अगर ताइवान में लॉकडाउन हुआ ना तो यार पीसी पार्ट्स की प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकती है। तो लास्ट में आप लोगों को इतना ही कहना चाहूँगा, अगर आप वेट कर सकते हो, मतलब नेक्स्ट ईयर तक वेट कर सकते हो तो करो, बट अगर आप वेट नहीं कर सकते हो तो यार आप एक एपीयू ले सकते हो, या फिर इंटेल के जो यूएचडी ग्राफिक्स के साथ प्रोसेसर्स आते हैं ना, आप उनको भी कंसीडर कर सकते हो, ताकि फिलहाल आपका काम चल सके। एंड बाद में जब जीपीयू की प्राइसेस स्टेबल हो तब आप आराम से कोई एक जीपीयू भी अपने पीसी में लगा सको। तो इतना ही था गाइस इस वाली वीडियो में। आई होप इस वाली वीडियो से आप लोगों को थोड़ा बहुत पता चला होगा कि यार एक्चुअल में मार्केट में चल क्या रहा है। एंड अगर आप लोगों को ये वाली वीडियो पसंद आई है तो यार वीडियो को लाइक कर देना। मैं विवेक मिलूंगा आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.
Gang, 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 gang. Them bullets rain. If my mans fall down, he say no names. Respect the game for my niggas in the chain gang. Behind the cage, we gon' blow a bag a day. Ay. The streets my safe, yeah. Gang, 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 gang. I'm spitting pain. My big bro was twirling gang bang. It's.